Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks के ग्रुप एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सॉरी, पहली बात तो जो वीडियो है वो आ रहा है थोड़ा सा देर से, because मैं दिन में थोड़ा सा बिजी था ज़्यादा ही आज काम में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो आज दिन वाला वीडियो था कोलैब अनबॉक्स थेरेपी के साथ में, अगर आपने वो देखा नहीं तो दोस्तों जाके देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमने लगाया है तड़का बहुत ही खास इंडियन थेरेपी का। और इसके अलावा India में तो बहुत सारे तरह तरह के मैंने कोलैब शूट किए थे, वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे बहुत ही जल्दी दोनों ही चैनल्स पे। तो दबाओ घंटे को, दबाओ दोस्तों आप Subscribe वाला बटन। और इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों लखनऊ वाला टूर है वो हो गया है ऑलमोस्ट कंफर्म। जो डेट है वो है 24 दिसंबर यानी दोस्तों संडे, और जो टाइम होने वाला है वो है दोपहर 1 बजे से। जो वेन्यू है वो है लखनऊ संगीत नाटक अकेडमी। तो आप बस अपनी तैयारी पूरी कर लो। एग्जैक्ट डिटेल्स क्या है वो मैं आपको दे दूंगा आने वाले टाइम में, तो इसके लिए आप Facebook पे, Twitter पे, Instagram पे जहां हो सके वहां पे आप कर लीजिए फॉलो, ताकि हम जुड़े रहें ऐसे ही। और यहां पर दोस्तों एक बात है जुड़ने की बात पे लाइक तो बनता है। और यहाँ पे दोस्तों यूके में जो मतलब एक बहुत ही कमाल चीज हो रही है कि यहाँ पे दोस्तों ये माना जा रहा है कि जो इंटरनेट है, और यहाँ पे दोस्तों न सिर्फ ऐसा वैसा कोई भी इंटरनेट, यहाँ पे दोस्तों 10 Mbps का जो ब्रॉडबैंड इंटरनेट है वो बेसिकली वहां पे दोस्तों लोग हैं रहने वाले, उनका एक लीगल राइट होना चाहिए। मतलब यार क्या कमाल की बात है कि मतलब इंटरनेट सभी के हाथ में होना चाहिए, 10 Mbps वाला ब्रॉडबैंड। अब ऐसा दोस्तों ये अगर चीज, अगर ऐसा कोई लॉ India में निकल के आए तो बहुत ही अच्छी बात है। हालांकि दोस्तों हमें अभी इंटरनेट के अलावा और बहुत सारी बेसिक रिक्वायरमेंट्स भी पूरी करनी है, लेकिन अगर दोस्तों इंटरनेट का कोई लॉ निकल के आता है तो आप ऐसे में क्या मानते हैं कि India के लिए इंटरनेट की मिनिमम स्पीड क्या होनी चाहिए। तो सर अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पे मोटोरोला की तरफ से। और यहाँ पे दोस्तों मोटोरोला ने ओपन कर दिया है अपना मोटो हब हैदराबाद में। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मोटोरोला बोलते हैं कि हम तो भैया welcome कर रहे हैं सरकार ने जो लगा दिया है टैक्स इंपोर्ट्स पे, क्योंकि हम जो है वो मेक इन India प्रोग्राम के तहत India में भी फोन्स बनाते हैं। तो यहाँ पे सब बेसिकली मजे ले रहे हैं, लेकिन एक तरफ एप्पल है जो अपने फोन्स की प्राइस बढ़ा रहा है। अब ऐसे दोस्तों आप किन कंपनी को Support करते हैं जो फोन्स अपने India में बनाएंगी या फिर सिंपल बाहर से फोन लेके आएंगी और India में बेचेंगी? देखो अभी India में बनना मतलब कंप्लीटली नहीं बनता है, लेकिन फिर भी एटलीस्ट जितना भी बनता है उसमें मतलब फायदा तो हमारा ही होता है। अभी मतलब हमको लॉजिकली समझना चाहिए कि जो बहुत सारे पार्ट्स है वो India में नहीं बनते हैं, लेकिन ऐसे में अभी मोटोरोला वगैरह तो ले रहे हैं मजे सभी एप्पल के, और यहाँ पे शुरुआत कर दी है अपने नए मोटो हब स्टोर की हैदराबाद में। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है India में सैमसंग पे को लेके। अगर दोस्तों आप काम में लेते हैं सैमसंग पे को, तो यहाँ पे आया है एक नया अपडेट, जहां पे उसके बाद में आप जो अपनी यूटिलिटी बिल्स वगैरह हैं, जो आपके लाइट के, फोन के, पानी वगैरह के बिल हैं, वो अभी आप डायरेक्टली सैमसंग पे के थ्रू पे कर पाएंगे। तो ये एक अच्छी चीज है, लेकिन दिक्कत क्या है कि सिर्फ सैमसंग वाले फोन्स में चलती है, और ऐसे में अभी मेरे पास तो सैमसंग का फोन है नहीं जो मैं इसको यूज कर पाऊं।
वैसे India में उनको बिल भी किसी का पे नहीं करना होता है। दूसरा अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पे गार्मिन के वीवो स्पोर्ट एक्टिविटी ट्रैकर को लेके। ये दोस्तों फिलहाल अभी India में लॉन्च कर दिया गया है। जो प्राइस है वो है 15,900 रुपए। और यहाँ पे दोस्तों इसमें जो बैटरी लाइफ बोलता है गार्मिन वो आपको मिलेगी 7 दिनों तक की। अब यहाँ पे जो गार्मिन वाले प्रोडक्ट्स हैं वो होते काफी एक्यूरेट है। यहाँ पे दोस्तों जीपीएस के मामले में या फिर जो और एक्टिविटी ट्रैक करते हैं वो काफी अच्छी तरीके से कर पाते हैं, लेकिन जो प्राइस है वो बहुत ही एक्सपेंसिव होती है। अब ऐसे में आप 16,000 रुपए का ये कुछ बैंड खरीदेंगे या फिर आप लेंगे थोड़े पैसे मिला के सैमसंग की कोई एस वॉच या फिर दोस्तों आप लेंगे एप्पल वॉच, मुझे बताना जरूरी है कमेंट्स में। फिलहाल मेरे ख्याल से India में जो सबसे पॉपुलर फिटनेस ट्रैकर है वो है Xiaomi का Mi band. आप अगर कोई यूज करते हो तो मुझे नीचे बता देना। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है बहुत ही कमाल के फीचर के लिए, और ये दोस्तों आता है अभी Facebook की तरफ से। और यहाँ पे इनफैक्ट दो नए फीचर्स आए हैं, आपको इनको मैनुअली इनेबल करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों होगा ये कि मान लीजिए अगर कोई आपकी कोई फोटो कहीं पे पोस्ट करता है, वो चाहे कोई ग्रुप फोटो हो चाहे दोस्तों आपकी अकेले की कोई फोटो हो, और ऐसे में आपको कोई टैग नहीं करता है तो यहाँ पे दोस्तों Facebook को बताएगा कि भैया उस यूजर ने आपकी फोटो पोस्ट कर रखी है। आप जाके देख सकते हैं कि भैया जो फोटो है वो क्या है, कैसी है। आप चाहें तो अपने आप को टैग भी कर सकते हैं या फिर दोस्तों एटलीस्ट आपको मालूम चल जाएगा कि आपकी कोई फोटो है जो कभी किसी ने कहीं पोस्ट की है। इसके अलावा दोस्तों कोई और जो अगर कभी आपकी फोटो को अपनी प्रोफाइल फोटो की तरह काम में लेने की कोशिश करता है, उसका भी जो नोटिफिकेशन है वो आपको सीधा मिल जाएगा कि भैया ये तो आप ही की फोटो है जिसको ये दूसरा इंसान अपनी प्रोफाइल फोटो बना रहा है। तो ऐसे में आप जो है वो पकड़ पाएंगे इंपर्सनेशन को। तो ये काफी अच्छी चीज है जो Facebook लेके आया है दो नए फीचर्स। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यार थोड़ी सी सैड न्यूज, जहां पर दोस्तों कुछ रिपोर्ट्स ऐसा कहती हैं, यहां पे एक MIUI forum के मॉडरेटर ने यह कहा है कि जो Redmi 5 Plus है वही Redmi Note 5 है। मतलब गंगाधरी शक्तिमान है। मतलब यार ये क्या दोस्तों कमाल हो गया है। अभी क्या Redmi Note 5 के अंदर भी हम Snapdragon 625 को यूज करेंगे? देखते हैं कि एग्जैक्टली India में Redmi Note 5 कब आता है, चाइना में Redmi Note 5 कब लॉन्च होता है, और यहाँ पे क्या ये सेम फोन होता है या नहीं होता है। मतलब ये तो बहुत ही कंफ्यूजन सा हो गया है। देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या होता है यहाँ पे Redmi Note 5 को लेके। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है भैया यहाँ पे सैमसंग की तरफ से, और यहाँ पे दोस्तों सैमसंग ने डेवलप कर दिया है दुनिया का सबसे छोटा मॉड्यूल जो कि है दोस्तों DRAM के लिए। और यहाँ पर दोस्तों 8 GB का जो मॉड्यूल है ये बनाया गया है 10 नैनोमीटर technology के ऊपर, और इसका साइज बहुत ही छोटा है, एफिशिएंसी बहुत ही कमाल की है, परफॉर्मेंस बहुत ही कमाल की है, जो हम आगे चल के हमारे बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स में काम में लेते हुए देख पाएंगे। मतलब सैमसंग जो है वो चिप्स के मामले में बहुत ही कमाल करता है। यहाँ पर दोस्तों मेमोरी वगैरह है वो या फिर वो प्रोसेसर सैमसंग जो है वो बहुत तेजी से आगे बढ़ता जा रहा है। दोस्तों अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पे नासा की तरफ से, और यहाँ पर दोस्तों नासा जो है वो ये स्टडी करने वाले हैं फिलहाल कि भाई जो अगर कोई इंसान मार्स पे जाके वापस लौटता है तो ऐसे में उसकी हेल्थ पे लॉन्ग टर्म क्या क्या इफेक्ट्स होने वाले हैं। मतलब ऐसा ना हो कि भैया कोई चला जाए यहाँ पे मंगल की सैर करने, जब वो लौट के आए तो उसके बाद दोस्तों अलग ही दुनिया का लगे इंसान। तो यहाँ पे अभी नासा यही टेस्ट करने वाला है कि कुछ ऐसे लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स तो नहीं होंगे ह्यूमंस पे अगर कोई ट्रेवल करके आता है मार्स तक। तो यार ये बात तो अच्छी है, पहले पता कर लो, वरना ऐसा ना हो कि जब गए तब कुछ और, जब लौटे तब कुछ और। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है भैया एंड्रॉइड फोन्स में एक ट्रोजन को लेके, जिसका नाम दोस्तों है यहाँ पे लोआपी। और ये काम क्या करता है कि आपके फोन की ताकत को यूज करता है क्रिप्टो करेंसी माइनिंग के लिए।
जिसके चलते आपका फोन जो है वो गर्म होता है, हैंग होता है, आप होते हैं परेशान। लेकिन यहाँ पर दोस्तों मोबाइल फोन से हो रही है क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग और ये आपकी बिना परमिशन के आपको बिना मालूम चले काम हो जाता है, जो कि दोस्तों यहाँ पे हमको मालूम चलता है कैस्परस्काई लैब्स की तरफ से कि भैया ये जो ट्रोजन है ये एंड्रॉइड फोन से बहुत ज्यादा गलत गलत काम कर रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों न सिर्फ ये, इसके अलावा आपको तरह तरह के एड बैनर्स वगैरह आते रहते हैं। तो अगर आप एक एंड्रॉइड फोन यूज करते हैं तो भगवान के लिए उसमें लिमिटेड सिर्फ काम की ऐप्स इंस्टॉल करो, टेढ़े मेढ़े प्लगइन्स मत डालो। मुझे मालूम है कि बहुत हमको एक बार अच्छा लगता है, लेकिन उससे आपके फोन की पूरी की पूरी ऐसी तैसी हो जाती है। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। और यहाँ पर दोस्तों गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई कर लिया है वो बैंड्स जिनको हम काम में लेंगे आने वाली 5G technology को लेके। और यहाँ पर दोस्तों सर्विसेज हैं वो इंप्लीमेंट होने वाली है 2020 तक। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। 17 तो खत्म हो गया है, 18-19 की बात है, 2 साल चला लो अपना बढ़िया वाला 4G। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हम बाद में लेंगे 2020 में काम 5G का। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है कि मतलब बस अच्छे दिन आने वाले हैं, 5G आने वाला है। स्पीड ढंग की दे देना तो मजा आ जाएगा, वरना आजकल तो 4G भी 2G के बराबर लगता है। तो यहाँ पर अगला अपडेट है वो निकल के आता है सैमसंग की तरफ से। और यहाँ पर दोस्तों सैमसंग ने India में लॉन्च कर दिया है अपना एक नया गेमिंग मॉनिटर जो कि है 49 इंचेस का। और ये दोस्तों आता है कर्व्ड डिजाइन के साथ में, technology है वो है QLED। जो आपको मिलता है रेजोल्यूशन वो है दोस्तों 3840 बाय 1080 पिक्सल्स का। जो एस्पेक्ट रेशियो है वो है 32:9 का। साइज दोस्तों है 49 इंचेस का। और यहाँ पे जो प्राइस है वो है मात्र 1.5 लाख रुपए। मतलब अगर आपको गेम खेलने हैं, अगर आपको उठाना है दुनिया भर का मजा, अगर आपको चाहिए दोस्तों बड़ा साइज, तो ऐसे में आपको पे करने पड़ेंगे 1.5 लाख रुपए। मतलब 1.5 लाख है भैया पूरा कंप्यूटर आ जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों सैमसंग जो है वो बेचने वाला है इस नए मॉनिटर को। दुबई में इसकी जो प्राइस है वो है करीब करीब 70,000 75,000 रुपए के आसपास। दोस्तों अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पे Xiaomi की सेल को लेके। आज दोस्तों था पहला दिन और यहाँ पे भैया 1 रुपए के अंदर मिल रहे थे Redmi 5A, Redmi Y1, Redmi Mi A1। क्या आपको कोई मिला 1 रुपए में? अगर मिला तो मुझे बताना जरूर नीचे कमेंट्स में। और ऐसे में आपने सेल में कुछ खरीदा कि नहीं मुझे जरूर नीचे बता देना, वरना वो दिन भर उनका वो कछुआ खरगोश क्या है वो दौड़ता है और मिलता बाद में कुछ है नहीं। तो सुनो अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे क्रोम इंस्टॉलर ऐप को लेके। और ये दोस्तों फिलहाल अवेलेबल थी माइक्रोसॉफ्ट वाले स्टोर में और ये कुछ ही घंटों में हट गई। मतलब यार क्या करें, अभी लोगों को ना पसंद है मतलब गूगल क्रोम, और ऐसे में अगर आपके पास में इंटरनेट एक्सप्लोरर भी है तो भी उसका काम सिर्फ आप एक ही बार लेते हो जब भी आप इंस्टॉल कर रहे हो तो क्रोम को। तो यहाँ पर दोस्तों विंडोज के लिए यहाँ पे स्टोर में अवेलेबल थी ऐप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में, जहां पे आप डायरेक्टली क्रोम को इंस्टॉल कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पे जो विंडोज का 10S है वहां पे है कुछ लिमिटेशंस। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने इस ऐप को भी हटा दिया, मतलब लोगों को बोला कि भैया तुम अभी इस चंगुले फंस चुके हो, तुमको हम जाने नहीं देंगे। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे Xiaomi की तरफ से। दोस्तों Xiaomi ने ऐड कर दिया है गूगल तेज का पेमेंट सिस्टम। अगर आप करते हैं शॉपिंग me.com या फिर मी स्टोर ऐप से, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। हालांकि मैं भी जब था अभी India में recently Google for India day में, तो वहां पर दोस्तों ने बताया कि जो गूगल तेज है वो बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा है, जहां पे आप बिल्स वगैरह पे कर सकते हैं, आप इंस्टेंटली नियर बाय ट्रांजेक्शन वगैरह कर सकते हैं। लेकिन मेरा यहाँ पे सिर्फ एक ही सवाल है कि इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, इतनी सारी ऐप्स हैं, तो कंफ्यूजन कितना बढ़ जाता है ना कि मतलब यार मैं तो यूज करता हूँ जियो मनी, आप यूज करते हो तेज, कोई और यूज करता है पेटीएम, कोई और यूज करता है मोबीक्विक, कोई और यूज करता है भीम, कोई और करता है कुछ और यूज। तो मतलब इतना कंफ्यूजन बढ़ जाता है ना कि मतलब कहने को तो डिजिटल है लेकिन उसके बाद में भी यहाँ पे बहुत सारा कंफ्यूजन भी है। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे एप्पल की तरफ से, और यहाँ दोस्तों सेकंड हाफ जो होगा 2018 का, वहां पर दोस्तों एप्पल जो है वो लॉन्च करने वाला है अपने नए कुछ वर्जन एयरपॉड्स का, जहां पे शायद आपको वायरलेस चार्जिंग का Support देखने को भी मिल जाएगा। तो इसका मतलब बात यही हुई कि जो भी होगा अगले साल वाला आईफोन, अब वो आईफोन 11 होगा या आईफोन 9 होगा या जो भी होगा, उसमें हमको देखने को मिलेगा यहाँ पे नया वाला एयरपॉड्स का कॉम्बो, लेकिन फ्री में नहीं मिलेगा, पैसे आपको एक्स्ट्रा देने होंगे। दोस्तों बस यही थे सारे आज के अपडेट्स। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपको रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।